इतना मूर्ख लड़का है वो शिटा से मुझे बॉलने का मैंना नहीं मरेद वरिदाबन में सुब हो टाटा था सचाई चुपाई गई अफ़ा उड़ाई गई बात कुछ और थी बताई कुछ और गई जगद गुरु श्री पora पूज़े श्री राम अधर अचारह जी तो हमारे भगवान के समान है क्या आपके गुरु ने आपको कभी नहीं जाएंटा जगद जान से मार दिया जाएगा फिर से मंच की गड़ी मा भंग हुई तो यह मेरी गड़ती थी मैं तक धरम को सीखने के प्रयास में हूँ मरा जी आजकल बच्चे संक्या में लगाता है प्रवचन करता है बड़ आपकी संक्या में इसके लिए आप जाएगे अपने अपने दिखा हुआ है इतना मूर्ख लड़का है वो वो कहता है कि क्रिश्न उसके साथ पढ़ता है उसके स्थिता से मुझे बोलेगा मैंना नहीं भगवाल के से उसके साथ पढ़ेंगे मरिद वरिंदावन में सुप हो टाटा था देखिए आज के स्थिती पर एक बड़ी वक्ता है मुझे उनकी कुछ लाइन से याद आ रही है कुछ पंक्तिया याद आ रही है सच्चाई चुपाई गई अफ़ा उड़ाई गई बात कुछ और थी बताई कुछ और गई वो व विडियो आज से एक देट साल पुराना 2023 वरिंदावन का है क्या आपके माता पिता ने आपको कभी नहीं डाइटा क्या आपके गुरु ने आपको कभी नहीं डाइटा अगर देश की इतने बड़े संत जगत गुरु श्री राम अदा अचारी जी ने मुझे डांट भी दि अचारी झाल से घाल पुछों जाता हो आच साल की में कभी डांटा होगा vitre pictured भी नोसाल की डांटा होगा क्या आप से आथ साल की में नौसाल की म्मने कभी डांटा होगा वो कह लो कह एक स्कूल नहीं गई अड़े में स्कूल जाता हूँ और आज ऐसी स्थिति आ गई है कि मुझे इतनी ज्यादा टोरिंग कर रही है कि मैं इन लोगों के वजह से स्कूल नहीं जा पा रही है आपको सूशल मीडिया पर बहुत कुछ कहा जा रहा है कि यह गंदि-गंदि बाते भी आ रही है उसमें लिखी हुई इसके लबा कुछ हमने सुनाएं फून कॉल्स आ रहे हैं आपके घर पर परीवार वालों के पास उसमें भी कुछ कहा जा रहा है तो इस सब पर आपका क्या देना है मेरे घर वालों के पास रोज 500 से 1000 कॉल्स आ रही है और उस देखिए जैसे दिवादी आ रही है सब दिवादी की तियारी कर रही है दिवादी की शोपिंग कर रही है और मेरे घर वालों के पास कॉल्स आ रही है कि आप घर से भार नहीं निकल सकती आपको जान से मार दिया जा कि आपने सुना देखा देखिए अभी तक मुझे मोटा तुट्सा बूदरे थे तब तक हम ने सोचा कि उनका वेपार चल रहे वो कमा रही है लेकर नब बात मेरी भक्ती क्या गई मेरी भक्ती को नखली का जा रहा है अब मरदाश नहीं करेंगे कई तरह कि आरोप पर लगे क आप कहा गया कि आप मंच पर चले गए मंच की मर्यादा भंग हो गई उसकी बचा से सासर रामभदराचारे जी के लिए आप क्या सूचते हैं क्या आपका कहना ही तुनों चीज़े मैं आपसे जाना चाहूंगा जगत गुरुश्री रामभदराचारी जी की देशन करके मैं भक्ती में दीन हो गया था तो मुझे रखता है कि मेरे से मंच की गडिमा भंग हुई तो ये मेरी करती थी तो इसके बाद मैंने मंच में कभी ऐसा नहीं किया क्या सूचते हैं आप रामभदराचारे जी के लिए क्या आपके विशार हैं देखिए रामभदराचारे जी की सांट में भी एक प्रेम चिपा हुआ होता है उन्होंने मुझे जानता इसको भी मैंने आशिरवाद स्फिरू भी समझा और मेरे ओपर ये जो आड़ों पर लगाए जा रही है यह होती दुर्भाग्य की बात है और कई चैनल मुझे कई जोग मुझे धरम गुरू और संद क करके भी पुकार रही हैं खृपया ऐसा ना करे अभी तो मैं मेरी काना जी का मेरी राधा यानि का मेरी राम जी का एक भक्त हूं मैं तो धरम को सीखने के प्रयास में हूं तीर्थों के दर्शन करता हूं तीर्थों के दर्शन करता हूं ज्यानी संतों से मिलता हूं उनसे सम नातन धर्म का प्रचार करना चाहता हूँ क्या हुआ था वो मन्च वाली बात एक बर दरूर बता दीजे आप क्यों कि उसी को लेकर मुख्य बात जो है आप पर आप लगें वह एक बर अगर अगर आप बता पाएं पुरफ क्या कुछ हुआ था मंच पे चले गए थे क्या हु मझे दान्ता था और मेरा तो मानना है कि उनके लायत में भी मैने आशिर्वाद सुरूखी पाया और उसके बाद उन्हों ने मुझे अपने तो उसके बाद मैंने ऐसी कोई गरती नहीं की और आपकी गरती आपको एक सीख देती है तो पिर आप जब रामध्राचारेजी से मिले तो किया आपने कुछ कहा उनों ने कुछ दे कहा तो वह तोड़ा बताई है। अब कुछ बात हुई का रहा जब आप दोपारा मिले उन से इसके बात अनुन Landy ऐसे अपने दूप में बिखुँग था और मुझे आशिरवाद दिया था अब जब आपको वीडियो देख रहे हैं कि दोबारा राम बद्राचारे जी आपको कह रहे हैं आपके लिए एक शब्द का इस्तिमाल उन्होंने किया है तो क्या उस पर कहना चाहेंगे जो दोबारा वीडियो सामने आये राम बद्राचारे हमने मतरा पुलिस में शिकायत कर दी है हम कोड़ जा रही है और हमें पूरा विश्वास है कि पुलिस अपना काम अच्छे से करेगी और ये कारेवाही हमने टोलर्स के यूट्यूबर से खिलाफ की है जो कि यूट्यूबर्स है हमें टोल कर रही है मुझे जान से मानने की ध तो आपके क्या उमीद कर रहे हैं पुर्स अपना काम अच्छे से करेगी हम पोड़ जा रहे हैं for more of such videos do like share and subscribe to ET Now Swadeesh